हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर Rana Taj आपके बीएससी पार्ट फ़र्स्ट का फ़र्स्ट पेपर कवर करती रही हूँ और हमारा आज का टॉपिक है संघ Echinodermata का वर्गीकरण। इसमें सबसे पहले हम इसके सामान्य लक्षणों को समझते हैं। यह अत्यंत सुंदर और समुद्रवासी जंतु होते हैं। Echinodermata नाम सर्वप्रथम जैकब क्लीन ने 1734 में इकिनॉइड जंतुओं के लिए काम में लिया था। आ, अगर हम बात करें तो इनकी लगभग 6800 ज्ञात प्रजातियाँ हैं और शरीर संगठन का स्तर जो है वो अंग तंत्र कोटि का होता है। ये सभी जंतु त्रिजनन स्तरीय या त्रिकोरी की ट्रिप्लोब्लास्टिक प्रगुह्य और रेडियल सिमेट्री दर्शाते हैं। प्रायः पाँच खंडीय होते हैं। शरीर गोलाकार या लंबाई में बढ़ा हुआ होता है। सिर का अभाव तथा शरीर सतह पाँच एम्बुलेक्रल और पाँच इंटर एम्बुलेक्रल क्षेत्रों द्वारा चिन्हित होती है। इनके शरीर में जो है वो अंतःकंकाल पाया जाता है, जो कैलकेरियस प्लेटों या स्पिक्यूल्स का बना होता है और शरीर में धंसा रहता है। अगर हम बात करें तो गमन के लिए इनमें पोडिया या पादाब मिलते हैं व नाल पादों सहित जल संवहन तंत्र, वाटर वैस्कुलर सिस्टम इनमें पाया जाता है, जो बहुत ही सुविकसित होता है और प्राय मेड्रोपोराइट इसमें उपस्थित होता है। आहार नाल सीधी या कुंडलित होती है। परिसंचरण तंत्र जो है वो आ, खुले प्रकार का होता है। इसे हीमल या पेरीहीमल तंत्र कहते हैं। नर्वस सिस्टम में ब्रेन का अभाव होता है और परिमुखीय व आर्य तंत्रिकाएँ जो हैं वो उपस्थित होती हैं। अब अगर हम बात करें आगे इसके कैरेक्टर्स की तो हम पाते हैं कि श्वसन के लिए इनमें ब्रेंकिए पाए जाते हैं, ट्यूब फीट होती है और रेस्पिरेटरी ट्री व ब्रूसी भी पाई जाती है। उत्सर्जन अंग जो है वो इनमें नहीं होते, उसका अभाव होता है और इनमें एक बहुत अलग प्रकार की क्षमता पाई जाती है, वो है पुनरुद्भवन की क्षमता या पावर ऑफ़ रीजनरेशन, यानी कि ये अपने टूटे हुए या नष्ट हुए भागों को पुनः प्राप्त कर पाते हैं। निषेचन जो है वो एक्सटर्नल होता है, शरीर के बाहर होता है, बाह्य होता है। कुछ सदस्यों में चबाने वाले अंग एरिस्टोटल्स लैंटर्न जो है वो पाई जाती है।
डेवलपमेंट या परिवर्धन की बात करें तो ये अप्रत्यक्ष प्रकार का होता है, यानी कि अनेक लार्वल प्रवस्थाएँ इनमें होती हैं। एक या अनेक लार्वल प्रवस्थाएँ इनमें होती हैं। अनेक स्वतंत्र लार्वा होते हैं जो परिवर्धन के दौरान मिलते हैं। इन जंतुओं की त्वचा के नीचे चूनेदार कैलकेरियस प्लेट्स तथा कभी-कभी त्वचा के ऊपर स्पाइंस या कांटे पाए जाते हैं, जो इनका एक कंकाल बनाते हैं। साथ में ये इनके लिए एक सुरक्षा प्राप्त करने का साधन भी होते हैं। इन सीलोमेट्स में पंच आर्य समिति पाई जाती है, यानी कि पेंटारेडियल सिमेट्री पाई जाती है, लेकिन इनका लार्वा जो है वो द्विपार्श्व समिति दर्शाता है, यानी कि बायलेटरल सिमेट्री जो है वो दिखाता है। अब अगर हम बात करें तो इस संघ को आकार, अंतःकंकाल, एंडोस्केलेटन के आधार पे पाँच वर्गों में बांटा गया है। क्लास एस्टेरॉयडी, इन्हें आम भाषा में सी स्टार्स कहते हैं। इसका उदाहरण है पेंटोसिरोस या स्टारफिश। फिर है क्लास ओफियूरोइडिया या ब्रिटल स्टार्स, इनको हम आम भाषा में कहते हैं और इसका उदाहरण है ऑफियोथ्रिक्स। तीसरी क्लास है क्लास इकिनोइडिया, इनको आम भाषा में हम सी अर्चिन्स या सैंड डॉलर्स कहते हैं। उदाहरण है इकाइनस। चौथी क्लास है क्लास होलोथुरियोइडिया, इनको कॉमन नेम जो है वो है सी कुकुम्बर्स और इसका उदाहरण है होलोथूरिया। फिर है क्लास क्रिनोइडी या क्रिनोइडिया, इन्हें हम सी लिलीज या फेदर स्टार्स के नाम से जानते हैं और इसका उदाहरण है एंटीडोन। सबसे पहले हम लेते हैं इसका क्लास एस्टेरॉइडिया। क्लास एस्टेरॉइडिया को आम भाषा में हम क्या कहते हैं? सी स्टार्स। और इसकी 1800 के करीब नोन स्पीशीज हैं, ज्ञात प्रजातियाँ हैं। ये अनेक आकृतियों और रंगों वाले जीव होते हैं। तारा रूपी होने के कारण इन्हें स्टारफिश या तारामीन भी कहते हैं। शरीर की ऊपरी सतह पर गुदा तथा निचली सतह पर मुख स्थित होता है। इनका विशेष लक्षण है कि इनकी भुजाएँ अन्य वर्गों के सदस्यों की अपेक्षा अधिक मोटी होती हैं। इनमें दो अमाशय पाए जाते हैं, जिनमें से एक मुख से निकला रहता है, प्रोट्रूड होकर पाचक पाचक रस अपने शिकार पर डाल देता है और इस से उस शिकार का पाचन जो है वो आसानी से हो जाता है। और इसका उदाहरण है पेंटासिरोस या स्टारफिश जिसको अपन कहते हैं। दूसरी क्लास है इसकी क्लास ऑफियूरोइडिया या ब्रिटल स्टार्स। ये भी तारे के समान पंचभुजीय जीव हैं। भुजाएँ पतली, लंबी और लचीली होती हैं और अनेक सदस्यों में ये भुजाएँ जो हैं वो शाखान्वित होती हैं या ब्रांच्ड होती हैं। अब बात करते हैं आगे के इसके लक्षण की। आ, इनमें जो है वो फीडिंग के लिए छोटे कार्बनिक जो पार्टिकल्स हैं या कण हैं वो ट्यूब विल्स ट्यूब फीड से होते हुए नाल पात से होते हुए मुख में आते हैं। इनमें गुदा का अभाव होता है, यानी कि जो एक्सचेंज होते हैं वो डायरेक्ट माउथ के थ्रू होते हैं या फिर थ्रू डिफ्यूजन होते हैं। इसका उदाहरण है ऑफियोथ्रिक्स। तीसरी क्लास जो है इसकी क्लास जो है इकोनॉइडिया। इनको हम आम भाषा में सैंड डॉलर्स या सी अर्चिन्स कहते हैं। इनकी विशेषता यह है कि इनमें भुजाओं का अभाव होता है। देह गोल आ, होती है अथवा ओवल अंडाकार होती है या फिर ये चपटी होती है। त्वचा पर अनेक गतिमान कंटिकाएँ होती हैं जो शरीर के लिए एक शेल या कवच बनाती हैं और अपने दुश्मनों से ये सुरक्षा प्राप्त इन कंटिकाओं की सहायता से ही करता है। इनमें एरिस्टोटल्स लैंटर्न एक चबाने वाला उपकरण है जो पाया जाता है इस वर्ग के अधिकांश सदस्यों में। इसका उदाहरण है इकाइनस। फिर है क्लास होलोथुरियोइडिया या सी कुकुम्बर। आम भाषा में इनको हम समुद्री खीरे कहते हैं। समुद्र में तटीय जल में ये जंतु मिलते हैं। ऑसिकल्स या कंटिकाएँ सूक्ष्म कणों के रूप में होती हैं। सदस्यों की देह पर भुजाओं का अभाव होता है। इनके शरीर पर भुजाओं का जो है वो भुजाएँ वो नहीं होती। देह मोटी होती है और सिलिंड्रिकल या बेलनाकार होती है। मुख द्वार एवं गुदा विपरीत दिशाओं में होते हैं। मुख द्वार के चारों ओर शाखान्वित व खोखले टेंटिकल्स या स्पर्शक उपस्थित होते हैं। उदाहरण है कुकुमेरिया होलोथुरिया। अब इसकी पांचवी क्लास है क्लास क्रिनोइडिया, सी लिलीज या फेदर स्टार्स। ये Echinodermata के सबसे आदिम समूह है।
इसके, इनका शरीर जो है वो फिक्स्ड रहता है पेडुनकल के सहायता से और मुकुट द्वारा बना होता है, यानी कि पेडुनकल से तो ये अपने स्थान के साथ, जगह के साथ स्थानबद्ध रहते हैं और मुकुट जो है वो बना, बन जाता है इनका। और जीवन चक्र में कुछ समय या जीवन भर स्टॉक की सहायता से ये रहते ही हैं, किसी चट्टान से चिपके हुए। शरीर के केंद्रीय भाग बहुत छोटा होता है एवं भुजाएँ बहुत लंबी और शाखान्वित होते हैं, जिससे कि ये मुकुट बन जाता है इनका। मुख द्वार व गुदा केंद्रीय भाग की ऊपरी सतह पर पाए जाते हैं। इनमें मैड्रिपोराइट जो मैड्रिपोराइट जो है वो अनुपस्थित होता है। और इसका उदाहरण क्या है हमारे पास? एंटीडॉन। Thank you, धन्यवाद।